हाँ गुड मौनीं एवर्वन में मोर्म में मेलिंग मेनु में डेक्षीट करते हिं एंवलप करते हैं ढूई आप जानते आप मार्केट में आप यहांबो आपके यहां पर डिजिटल क्रेटक्र सकते हिस्के लिए आ में जाएंगे click करेंगे जैसे ही आप envelope में click करेंगे आपकी sub window आएगी ठीक हैं इस तरीके से ये जो envelope and label की window open बन होगी इस पर आप डिलवरी एड्रेस डालेंगे यहां पर आप एड्रेस डाल सकते हैं जैसे की नेम सपोज राहुल दूबे आप उसका एड्रेस डाल सकते हैं आउस नंबर धरमपुरा जगदलपुर बस्तर यहां पर आपको पिन कोड देना है तो वो भी दे सकते हो तो इस तरीके से आप एड्रेस लिखेंगे और एड्रेस लिखे एड्रेस लिखेंगे और आपको एड्रेसे लिखेंगेуса देंगे यहां पर देखेंगे यक एन्वलप आ गया है उसके बाद प्रेंटर से इस एंवलप की कॉपी निकाल सकते हैं तो इस तरीके से यहां पर आप एंवलप create कर सकते हैं और easily उसका print out निकाल सकते हैं जैसे envelope आपने create किया है तो ये envelope जो है उसी के जैसे आप label भी create कर सकते हैं जो label है वो portrait में है means लंबा होता है और जो envelope होता है वो land is cap है ना land is cap means इस तरीके से चोड़ा है तो आप इस तरीके से label और envelope print कर आ सकते हैं यहां पर देखेंगे जैसे ही आप label में click करेंगे window open होगी अभी कौन सा tab show हो रहा है पहले envelope का tab show हो रहा था अभी label का tab आप जैसे ही आप label का tab में जाएंगे इसके बाद address इस तरीके से डालेंगे और address डालने के बाद इस तरीके से full of full page of the same label आप इस तरीके से भी कर सकते हैं या single label चाहिए single label भी कर सकते हैं तो यहां पर जो show हो रहा है उसमें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से show होगा कितने rows हैं, columns हैं, ये रखना है तो आप ये भी setting कर सकते हो full of page में रखना है तो full of page भी आप set कर सकते हो यहाँ पर new document जैसे ही आप जाएंगे new document इस तरीके से show करेगा तो यहाँ पर देखेंगे different आपके पास levels आगे हैं, यहाँ पर हमने same नाम लिया था इसलिए same आया है, अगर आपके पास different name का database है तो आप उसको use करके इस तरीके से different name का बना सकते हैं label, ठीक है ओके, thank you